जी अस्सलाम वालेकुम। मैं इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह Samarkand State Medical Institute में पहुंच गया हूं और अभी थोड़ी देर पहले आ, हम यहां पहुंचे हैं। और मैं अपने स्टूडेंट्स को ये बताना चाह रहा हूँ कि पहले जब मेरी आपसे बात होती थी तो ज़ाहिर है वो पाकिस्तान में बैठ के होती थी। अब जब हम यहाँ पर आए हैं तो अब जो आपको बता रहे हैं वो आंखों देखा हाल है। वैसे मैं पहले भी यहाँ पर आ चुका हूँ एक दफ़ा, लेकिन ये दूसरी दफ़ा आया हूँ। अब चूँकि आज से आठ दस दिन बाद पाकिस्तानी स्टूडेंट्स यहाँ पहुँचने वाले हैं और इंशाअल्लाह अज़ीज़ उनके लिए यहाँ हॉस्टल के इंतज़ामात बड़े अच्छे लेवल पे किए जा चुके हैं स्टूडेंट्स के लिए। इसी तरह से उनके लिए मेस के इंतज़ामात बहुत अच्छे किए जा चुके हैं। तो ये इस वक्त Samarkand State Medical Institute आप देख सकते हैं कि ये बिल्कुल शहर के ऐन वस्त में वाक़ है। ये बिल्कुल शहर के दरमियान है, इसे शहर का मरकज़ कहा जाता है। ये आप देख सकते हैं कि ये मेरी बैक साइड पे जो है ये बिल्कुल मेन सिटी का जो है वो चौक है। इसी तरह से आप इस तरफ से देख सकते हैं कि ये है, ये जो मेन गेट है ये आपको नज़र आ रहा है इस वक्त। ये एक्चुअली ये कोविड नाइन्टीन की वजह से ये बंद किया गया था एंट्रेंस यहाँ से, ताकि यूनिवर्सिटी में जो एंट्रेंस हो वो एक कंट्रोल्ड एंट्रेंस हो, हमें पता हो कि भाई कौन आ रहा है कौन इसमें से जा रहा है। तो अभी ये मैं आपको यूनिवर्सिटी की एंट्रेंस दिखाता हूँ कि जो फ़िलहाल एंट्रेंस के तौर पे इस्तेमाल हो रहा है मेन गेट यूनिवर्सिटी का। हाँ, ये जैसे कि आपके इल्म में है कि ये एक गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है और गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी के साथ जो टीचिंग हॉस्पिटल होते हैं ज़ाहिर है वो भी गवर्नमेंट के सारे हॉस्पिटल होते हैं। तो इसलिए यहाँ पे जितने भी समरकंद में हॉस्पिटल हैं वो सारे Samarkand State Medical Institute के टीचिंग हॉस्पिटल हैं। ये आप देख सकते हैं कि यूनिवर्सिटी में एंटर होने से पहले ए टी एम मशीन यहाँ पर लगी हुई है कि बच्चे इसमें ए टी एम को आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये अब हम एंटर हो रहे हैं यूनिवर्सिटी में। देख लीजिए कि जी ये एंट्रेंस है यूनिवर्सिटी की और इस तरह से आगे ये सारे हमारे इस तरह से जो है ये मैनेजमेंट के ऑफिस हैं, यहाँ पे स्टार्ट हो जाते हैं। और ऊपर जो है वो क्लासरूम है। ये इस तरफ से आपको ये रूम सारे नज़र आ रहे हैं क्लासेस। इस तरह ये ऊपर की तरफ आप जाएंगे तो ये सारे मैनेजमेंट के ऑफिस हैं, नीचे ऊपर क्लासरूम है ये सारे। ये आप देख सकते हैं। इसमें ऑलरेडी इंटरनेशनल स्टूडेंट्स की अच्छी खासी फैकल्टीज़ जो हैं वो यहाँ पर पढ़ रही हैं। और अभी पाकिस्तान से अल्हम्दुलिल्लाह कोई हंड्रेड के करीब स्टूडेंट्स पाकिस्तान से यहाँ पर आ रहे हैं। ये आप देख सकते हैं कि ये जो रूम है इस तरफ ये क्लासरूम है साइडों पे। अगर हम इस तरफ से आएंगे तो इसी तरह से आपको क्लासरूम नज़र आ जाएंगे।
ये एक इसी तरह से कॉरिडोर इधर बना हुआ है। और इसमें लुत्फ़ की बात यह है कि इसी बिल्डिंग में आपको नीचे बेसमेंट में भी जो अनाटमी के लेक्चर हैं, जो बायो के लेक्चर हैं और फिजियोलॉजी की क्लासेस हैं, वो नीचे बेसमेंट में भी वो स्टार्ट हैं और बेसमेंट में भी वो बच्चे जो हैं वहाँ पे अपनी क्लासेस लेते हैं। तो बाकी मैं आपको फर्दर डिटेल जो है वो बताता हूँ। ये इस तरफ अगर आप देख सकें यूनिवर्सिटी का नया कैंपस बन रहा है, तो I hope कि कुछ दिनों तक वो भी इंशाल्लाह ऑपरेशनल हो जाएगा। Okay, thank you very much. मैं आपको फिर बताता हूँ।